मतलब ये कहानी ना मैं जब भी कहीं सुनाती हूँ या मतलब मैं किसी से डिस्कस भी करती हूँ ना, तो मेरी खुद की ना हाथ पैर कामने लग जाते हैं। लेकिन आठवें महीने की वो एक रात जिसे वो कभी नहीं भूल सकती, उसे कहा गया कि मैं तेरे साथ जबरदस्ती करूंगा और मुझे औरत बिस्तर पे चाहिए चाहे महीना ही क्यों ना आया हो। अगर आप औरत को महीने के 25 दिन नहीं छोड़ते हो, कम से कम 5 दिन तो छोड़ दो। इन चीजों को सोचिए, एक औरत जो है ना वो emotional support मांगती है। आज मैं यहाँ हूँ, कल ये दिक्कत मुझे भी हो सकती है। नमस्कार, मेरा नाम Dr. Upasana Vohra है, या मैं यूं कहूँ वैद upasana vohra। आज मैं आपके सामने ऐसे विषय लेके आई हूँ, या यूं कहूँ कि जिसके बारे में हमारे समाज में अवेयरनेस ही नहीं है, जहाँ आज भी हम यहाँ पहुँचने के बाद, यानी हमारी सोच यहाँ पे है, लेकिन हमारे ख्याल, सोच और ख्याल में यहाँ मैं अंतर लगाऊंगी कि हमारे ख्याल और सोच में यहाँ पे अंतर है कि हमारे ख्यालों में वो चीज़ है कि नहीं यार, आज भी हम ना इस विषय पर खुलकर बात नहीं करना चाहते, और वो बात है महिलाओं के पीरियड्स को लेके, महिलाओं की pregnancy को लेके, या न जाने कितनी तरह की बातें हैं। मैं बहुत लंबा लेके नहीं चलूंगी, मैं स्टार्ट करूंगी एक ऐसी कहानी से, एक ऐसे दर्दनाक हादसे से जिस जो मेरे यहाँ के मेरे एक पेशेंट की कहानी है, और यहाँ मैं बात किसी गांव की नहीं करूंगी, हमारे देश की राजधानी यानी कि दिल्ली की बात करूंगी। ये कहानी है उत्तम नगर की। मेरी एक पेशेंट जिसे 3 साल से pregnancy नहीं हो रही थी, वो बहुत ज़्यादा थक चुकी थी। उसने हर जगह, कहते हैं ना कि कभी किसी औरत में अगर मातृत्व सुख नहीं होता है तो वो सब जगह हाथ पैर मारती है, क्योंकि समाज उसे एक वक्त के बाद, जब आपकी शादी हो जाती है, 2-3 साल बच्चा ना हो तो एक वक्त के बाद उसे बांझ कहना स्टार्ट कर देता है। तो उसने सब जगह ट्राई कर लिया था और एक दिन चलते चलते वो मेरे पास आई और उसने मुझे कहा कि मैम मैं सब कुछ ट्राई कर चुकी हूँ, बहुत पैसा खर्च कर चुकी हूँ, क्या ये चीज़ हो सकती है? मैंने कहा हाँ हो सकती है। और बहुत सारी कोशिशों के बाद वो 6 महीने बाद प्रेग्नेंट हो गई और शायद उसकी खुशी यहाँ पे थी और मेरी खुशी उससे भी ऊपर थी, क्योंकि मैंने किसी की ज़िंदगी में जो एक खालीपन था उसे भरने की कोशिश की। वो खालीपन जिसे की कल्पना हर एक औरत करती है, जिसकी कल्पना हर एक औरत करती है कि वो माँ बन जाए। लेकिन सुनिए, सब चीज़ें सही चल रही थी, बहुत अच्छी चल रही थी। मतलब ये कहानी ना मैं जब भी कहीं सुनाती हूँ या मतलब मैं किसी से डिस्कस भी करती हूँ ना, तो मेरी खुद की ना हाथ पैर कामने लग जाते हैं, क्योंकि मैं सोचती हूँ कि यार वहाँ तो वो औरत थी, अगर वहाँ मैं होती तो क्या होता, या मैं क्या करती, या मेरी जगह कोई और औरत भी होती तो क्या होता। क्योंकि आप लोग जब सुनेंगे ना तो आपके खुद रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि उस औरत के साथ क्या हुआ। सारी कोशिश करने के बाद बहुत अच्छी pregnancy चल रही थी, फॉलोअप बहुत अच्छा चल रहा था, बहुत ज़्यादा अच्छा। और ये कहानी मैं क्यों सुना रही हूँ, क्योंकि मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हम अपनी सोच में बहुत आगे बढ़ गए हैं, बहुत ऊपर चले गए, लेकिन स्टिल कुछ ऐसी नीतियां हैं जिसने हमारे समाज को बहुत खराब कर रखा है। और वहां पे क्या हुआ कि आठवें महीने तक pregnancy पहुंच गई और बहुत अच्छी, लेकिन आठवें महीने की वो एक रात जिसे वो कभी नहीं भूल सकती, और मुझे पता भी नहीं कि शायद वो जिंदगी में दोबारा कभी माँ भी बन पाएगी या नहीं, क्योंकि उसके पति ने उससे शारीरिक संबंध बनाने की कोशिश की। जिस समय एक औरत सिर्फ अपने पति से ये चीज़ की डिमांड करती है कि तू ठीक है, बच्चा ठीक है, बच्चा सही से घूम रहा है, तू सही से खाना खा रही है, उसे कहा गया कि मैं तेरे साथ ज़बरदस्ती करूंगा। उस औरत ने समझाया भी, आप लोग देखिए कि मेरे खुद के हाथ कांप रहे हैं, क्योंकि जब मैंने उस पेशेंट से मैं मिली थी ना, और मतलब मुझे पता है कि छः महीने में उसकी pregnancy करवाई, वो किन हालातों से बीती, फाइनेंशियली हर चीज़ में, और वो लास्ट स्टेज में आके उसके पति ने ज़बरदस्ती की, वो औरत मना करती रही कि डॉक्टर ने बिल्कुल मना किया है, क्योंकि मैंने ये सारी चीज़ें उसे समझाई थी कि बहुत मुश्किल है, बच्चे की पोजीशन नीचे है, बहुत मुश्किल से कंसीव किया है, तो ऐसा कुछ भी हमें स्टेप नहीं लेना है। लेकिन देखते ही देखते वो एक गलती, और वो गलती किसकी वजह से हुई? एक पुरुष की वजह से, उसकी सोच की वजह से कि वो शायद उस एक दिन रुक जाता तो आज वो सुख उनसे दूर नहीं होता, लेकिन उस बच्चे की दम घुटने की वजह से मृत्यु हो गई। तो क्या कभी सोचा है कि उस औरत पे क्या बीती होगी, या मैं, आप, कोई भी उसकी जगह होता, उसकी उस टाइम पे मेंटल हालत क्या होती? सोचिए कि मेरे हाथ कांप रहे हैं बताते हुए, तो जिसमें बीती होगी उसकी रूह, उसकी आत्मा कहाँ पे गई होगी, कभी नहीं किसी ने सोचा। और शायद पता नहीं वो दोबारा कभी माँ बन भी पाएगी या नहीं। ये सवाल उस औरत से पूछा जाएगा ना, तुम माँ क्यों नहीं बनी, वो कभी समाज में ये नहीं बोल पाएगी कि वो एक रात थी जब मैंने बहुत कोशिश से वो सुख अपने परिवार को देने की कोशिश की थी, लेकिन मेरे पति की एक गलती की वजह से आज मैंने अपना बच्चा खो दिया। और छह महीने एक साल बाद फिर से उससे वही सवाल पूछे जाएंगे, तेरे बच्चा क्यों नहीं हो रहा है, तूने इतना इलाज करवाया, तूने घर के इतने पैसे बर्बाद किए, तेरी वजह से हम कर्जे में चले गए। लेकिन कभी वहां पे उस इंसान का जिक्र नहीं किया जाएगा कि उस इंसान की एक गलती की वजह से उसने अपना बच्चा खो दिया, और उस बच्चा खोने की वजह से न जाने आगे चल के उसका शारीरिक किस तरह की उसकी बॉडी सपोर्ट करेगी, उसका मेंटल लेवल कैसा रहेगा, क्योंकि इमोशनली तो उस औरत को कभी सपोर्ट मिला ही नहीं, ना ही वो कभी कल्पना कर सकती है कि उससे ये चीज पूछी जाएगी कि तू इमोशनली ठीक है या तुझे सपोर्ट चाहिए। छोड़िए, किससे कल्पना करें, क्योंकि हमारा देश ऐसा एक औरत औरत की दुश्मन है, नहीं समझा सकते किसी को। हमारे देश में सत्तर प्रतिशत कपल ऐसे हैं जिन्हें pregnancy नहीं होती है। जब रिपोर्ट्स की बात करें तो उनकी रिपोर्ट्स नॉर्मल होती है, लेकिन ये कभी नहीं समझ आता कि pregnancy क्यों नहीं हो रही। ठीक है, हम लोग ना जाते हैं, गूगल से रेटिंग स्टार्ट करते हैं। ये सबसे बड़ा कॉमन फैक्ट है कि हम रेटिंग स्टार्ट करते हैं, अच्छा ये डॉक्टर बहुत अच्छे हैं, हमें इनके पास जाना है। वहां जाते हैं, हम लाखों रुपए आईवीएफ पे खर्च करते हैं, आईयूआई पे खर्च करते हैं, मेडिसिन पे खर्च करते हैं, कंसल्ट करते हैं, लेकिन आयुर्वेदा को हम लास्ट ऑप्शन लेके चलते हैं। और लिटरली ना, जब पेशेंट सब तरफ से लुट जाता है, कर्जे में डूब जाता है ना, तब वो हमारे पास यहाँ पे आता है और वो आके पता क्या कहता है, मैम मैंने ना पाँच साल इंतजार किया है, मैंने छः साल इंतजार किया, मैंने दस साल इंतजार किया। और लिटरली ये भी यहाँ के कि मेरी पेशेंट ने एक ने आके बोला था कि मैम मेरी शादी को ना नौ साल हो गया, मुझे बच्चा नहीं हुआ है। किसी ने मुझे बताया कि यहाँ पे बच्चा हो जाएगा, और वो हरियाणा से थी। और उसने कहा कि मैम मेरे ना अब घर वालों ने पैसे देने बंद कर दिए, कैसे तैसे करके मेरे माँ बाप मुझे ना छुपा के पैसे दे रहे हैं और मैंने ना अपने जेवर गिरवी रखे हैं। और मैं सच कह रही हूँ कि ये ऐसी कहानियां हैं ना जहां हम ये सोचेंगे कि सच में हमारे समाज में ये चीजें होती हैं, और ये होती हैं। हम बहुत परे हैं इन चीजों से, हमें लगता है कि हमारे साथ नहीं हुई ना तो किसी के साथ नहीं हो सकती, लेकिन ये ऐसी चीजें हैं जो हम मेडिकली अपने आप में ना, मतलब मेडिकल लाइन में फेस करते हैं। अगर मैं बात कहूँ ना, न जाने मेरे अंदर कितने लोगों के कितने वो राज हैं जिन्होंने आके कैबिन में मुझे हर पेशेंट ने अपनी सुख की कहानी सुनाई, अपनी दुख की कहानी सुनाई, ठीक है, अपना गुस्सा भी निकाला, किसी ने अपने आंसू बहाए। और कई बार ऐसा होता है कि जब मैं थक हार के घर जाती हूँ ना, तो मैं खुद घर जाके रोती हूँ कि यार ये क्या हो रहा है हमारी सोसाइटी में। तो जहाँ वो अपने जेवर गिरवी रख के यहाँ आके आयुर्वेदा का लास्ट ऑप्शन मानते हैं ना, वहाँ मैं सोचती हूँ कि काश डॉक्टर्स ने उनको सही से गाइड किया होता, काश ये चीज़ नहीं हुई होती, उन्हें क्लियर बोल दिया होता ना कि नहीं हो सकता, नहीं हो सकता ये चीज़ ऐसे, तो शायद अच्छा होता। हमारे देश में आज भी, मैंने कहा ना सोच यहाँ है, लेकिन अगर गांव में किसी ने ये बोल दिया कि इसका महीना, ये बच्ची है अभी तेरह चौदह साल की और इसका महीना पांच दिन ऊपर चढ़ गया है, पांच दिन ऊपर चढ़ गए दिन, तो ऐसे बवाल हो जाता है, कहाँ मुंह काला करा के आई है, क्या हो गया तुझे, बता दे सच में, कहीं गलत काम तो नहीं किया है। क्या कभी किसी माँ ने पूछा कि बेटा तुझे दिक्कत है, तुझे कोई दिक्कत तो नहीं हो रही, तुझे कहीं पेट में दर्द तो नहीं हो रहा, ये तेरे साथ पहली बार हुआ है, या तुझे कोई बेचैनी तो नहीं हो रही, तुझे ऐसा क्या महसूस हो रहा है, तो मुझे बता, मैं तुझे डॉक्टर के पास लेके चलती हूँ। नहीं, वहां क्या बोला जाता है, तेरे पापा को पता नहीं चलना चाहिए, तेरी दादी को तो बिल्कुल नहीं पता चलना चाहिए। क्यों? बीमारी है ना, एक औरत है ना, अगर वो परिवार आगे बढ़ा सकती है तो अपनी बात को खुल के क्यों नहीं रख सकती समाज में? क्यों हम आज भी इन चीजों से खुद को इतना पीछे लेके चले हुए हैं? हम बात करते हैं कंधे से कंधा मिला के चलने की, और एक बीमारी को खुल के रखने का आप हमें हक नहीं देते कि हम खुल के ये बोल सके अपने पति को या अपने भाई को कि यार मुझे पीरियड्स आए हैं, मुझे पैड ला दो।
तब भी जाके केमिस्ट की शॉप पे क्या बोला जाता है, वो देना भैया, सैनिटरी पैड देना भैया। क्यों? और यहीं से शुरुआत होती है। जब बच्ची को महीना टाइम पे नहीं आता, माँ क्या करती है, केमिस्ट के पास जाती है, भैया गांव में किसी को बताना मत, मेरी बच्ची का ना महीना ऊपर हो गया, मैं क्या करूं? तो वो कहता है कोई बात नहीं भाभी, कोई बात नहीं दीदी, आप ये गोलियां लो, पांच दिन की गोलियां आप इसे दे दो, इससे इसको पीरियड्स आ जाएंगे। और ऐसे ही वो सिलसिला चालू होता है। और करते करते कभी ना माँ पूछती है कि इससे मेरी बेटी को आगे चलकर क्या दिक्कत होगी, ना कभी वो भैया बताते हैं कि आगे चल के आपकी बेटी को क्या कॉम्प्लिकेशन होंगी। और चलते चलते कब वो पीसीओडी का रूप ले लेता है हमें पता ही नहीं चलता। अब कितनी हैरानी की बात है, कभी किसी को ये नहीं पता होगा कि पीसीओडी क्या होता है। इवन जिनको है उन्हें पीसीओडी और पीसीओएस में फर्क नहीं है, और वहां पे मेल अपनी ईगो लेके टिप्पणियां करने आ जाते हैं कि तुझे क्या दिक्कत है, तेरे तो ड्रामे खत्म नहीं होते। क्यों? क्योंकि पीसीओडी की दिक्कत है, उनको पेट में दर्द हो रहा है, उनको ओवरी में दर्द हो रहा है, उनको सिस्ट है, क्योंकि वो एक पुरुष की जो भी अंदर की उसकी शारीरिक नीड है उसको पूरा नहीं कर पा रही, तो उसे कहा जाता है तेरी तो माँ ने ही तुझे बीमार ऐसे भेजा है, तेरे तो खानदान की गलती है। वहां पे उसे इन चीजों के लिए ब्लेम किया जाता है। क्यों किया जाता है? क्या कभी एक औरत ने कहा कि पुरुष को यह दिक्कत है? अगर एक औरत महीने में दस दिन आपका साथ दे सकती है तो वो पांच दिन क्या ये नहीं बोल सकती कि मुझे इस दिक्कत की वजह से दर्द हो रहा है? क्यों हम सवाल करते हैं वहां पे? क्योंकि हम इन चीजों को कभी सोचते नहीं है, हमें पता ही नहीं है। और मैं चैलेंज कर सकती हूँ, जितने भी मेल इस टाइम वीडियो देख रहे हैं ना, बिना गूगल किए आप लोग अगर पीसीओडी के फुल फॉर्म ही लिख दोगे ना, मैं मान जाऊंगी कि कहीं ना कहीं आप ना एक औरत की इज्जत करते हो। पीसीओडी में सेक्सुअल, फिजिकल इंटीमेट इतनी ज्यादा इन चीजों में दिक्कत होती है, पेन होती है, कॉम्प्लिकेशन होती है। क्यों एक औरत को ब्लेम किया जाता है? कुछ मेल मैंने ऐसे देखे कि जब पेशेंट आता है वो कहता है कि मैम इसको ना पीसीओडी की दिक्कत हो गई है और शादी के बाद दिक्कत हुई है, तो वो क्या कहते हैं, ना ना ना, शादी के बाद नहीं हो सकती मैम, आप कैसी बात कर रहे हो, कैसे हो सकता है, पहले से होगी, इसकी माँ ने छुपाया होगा कि इसकी शादी अच्छे घर में हो जाए। अरे कैसी बात कर रहे हो, मतलब शादी का अच्छे घर से क्या लेना देना और किसी की बीमारी से क्या लेना देना। लेकिन वहां भी हम खुद को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं एक फीमेल को ब्लेम करने की वजह से। मतलब हमारा हक है, वो अधिकार है कि फीमेल को बीमारी हुई है तो हम उसे ब्लेम करके ही रहेंगे। और यहाँ से स्टार्ट होती है एक अलग कहानी। वो अलग कहानी क्या है, फीमेल को ब्लेम करना क्योंकि pregnancy नहीं हुई, पीसीओडी भी था, फिर वो आपको शारीरिक सुख नहीं दे रही है, शारीरिक सुख नहीं दे रही है तो बेचारी मुर्दों की तरह पड़ी रहती है, क्योंकि ये लाइन तो सबसे कॉमन है। क्या करे, शादी इंसान क्यों करता है? मतलब मुझे तो ऐसा लगता है कि मेल का जो जितना मैंने ऑब्जर्व किया है मेरे पेशेंट से, वो तो आके ये बोलते हैं कि महीने में दस दिन तो इसका दर्द रहता है, पांच दिन पीरियड्स में निकल जाते हैं। पीसीओडी में तो ऐसा होता है कि किसी को तो बहुत हैवी ब्लीडिंग होती है, किसी को होती नहीं है, बाकी दिन ये हल्का हल्का करती रहती, कभी मेरे पेट में दर्द है, कभी सर में दर्द है, कभी इसके मूड स्विंग कंट्रोल नहीं होते, भाई मोटापा तो इतना आ रहा है।
तो हमें तो ऐसी बीवी नहीं चाहिए, ये स्टेटमेंट कहा जाता है। और यहाँ से क्या हुआ, डाइवोर्स के केसेस बढ़ने लगे और ये भी ऐसे केसेस आए और उस केस को सुनकर तो मैं लिटरली इतना रोई थी और मैं लिटरली उन माँ बाप को सलाम करती हूँ जिन्होंने ये इनिशिएटिव लिया, क्योंकि एक लड़की है, खुर्जा से है वो लड़की, आ, मैं मुझे नहीं पता कि शायद आप ये देख भी पाएंगे या नहीं, लेकिन मैं आपकी कहानी ज़रूर बताना चाहूँगी कि उसको पीसीओडी की दिक्कत थी, चार साल उसकी शादी को हो गए, pregnancy नहीं हो रही थी और ट्रीटमेंट पे ट्रीटमेंट उसका चल रहा था। और उसको क्या हुआ कि जहां से भी उसने शिफ्ट किया, पानी चेंज हुआ, क्लाइमेट चेंज हुआ और उसको ये दिक्कत हो गई। दिक्कत होने के बाद उसकी कॉम्प्लिकेशन इतनी बढ़ गई कि उसकी नौबत डाइवोर्स तक आ गई और उसके माँ बाप ने फाइनली उसे डाइवोर्स दिला दिया। इसमें उस बच्ची की क्या दिक्कत गलती थी, इसमें उस बच्ची की क्या गलती थी, उसके माँ बाप की क्या गलती थी? लेकिन समाज की जो कृतियां हैं, समाज की जो वो एक भावना बन चुकी है, एक धारणा बन चुकी है कि नहीं हमें तो ब्लेम करना ही करना है और वो ब्लेम हमें औरत को ही करना है, चाहे बच्चा हो या ना हो, चाहे पीसीओडी हो ना हो, कोई भी अगर कहीं भी होता है, कोई भी बीमारी है तो वो एक औरत की वजह से, और अगर शादी के बाद कहीं गलती से वो बीमारी हो गई तो उस औरत को वो बीमारी उसके माँ बाप की वजह से, उसके माँ बाप ने उसको सही से खाना नहीं दिया, उसके माँ बाप ने परवरिश नहीं दी, ठीक है, और वो अपने ससुराल में आई है तो ससुराल के पैसे बर्बाद करने को आई है, वो भी अपनी बीमारियों पे। कितना अजीब है ना। कभी अगर एक डॉक्टर ही सही से गाइड कर दे, सही राय दे दे, जब एक मरीज उनके पास जाता है, थोड़ी सी सब चीजों को साइड रख के प्रैक्टिकली सोचे, एक बिजनेस को भी साइड रख के कि ये बीमारी का इलाज यहाँ पे नहीं है। आठ नौ महीने खिलाने के बाद भी तो आप बोलते हो जब बच्चियों का चेहरा खराब हो जाता है, इतने बड़े बड़े बाल आ जाते हैं, चेहरा भर गया, चिन पे तो बहुत कॉमन है, ब्रेस्ट भर गई, बटक भर गई, पूरी बॉडी पे हेयर ग्रोथ हो गई। जो एक सोलह साल की बच्ची है वो ऐसे लग रहा है कि तीस साल की बच्ची है, जहां पे उसका वजन पचास पचपन किलो होना चाहिए वहां उसका वजन सौ किलो के पार हो रहा है। अगर वहीं बोल दिया होता और उसे वो हार्मोन्स नहीं दिए होते तो शायद आज वो बच्ची इस हालात में नहीं होती। लेकिन हम इन चीज़ों का कभी नहीं सोचते क्योंकि हम वहां पे अपना बेनिफिट देखते हैं। लेकिन एक बात हमेशा याद रखना, सच में इस बात को हमेशा याद रखना कि आज वहां कोई और है, कल हम भी हो सकते हैं। आज किसी पे बीती है, कल हम पे भी बीत सकती है। और मैं हर उस पुरुष से कहना चाहूंगी, चाहे आप एजुकेटेड है चाहे आप एजुकेटेड नहीं हैं, अगर आप औरत को महीने के पच्चीस दिन नहीं छोड़ते हो, कम से कम पांच दिन तो छोड़ दो। वो पांच दिन पे तो उसका हक है जहां वो कहती है कि मुझे पीरियड्स आए हैं, मुझे महीना आया है, मुझे दर्द हो रहा है, मेरा शरीर काम नहीं कर रहा है। उस पांच दिन में एक प्यारा सा सवाल पूछ लो, तू ठीक है, तुझे दर्द तो नहीं हो रहा, तुझे गर्म पानी की बोतल दे दो, तू सिकाई कर ले।
नहीं, हम कभी भी ये चीज नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि तो हमें अपनी नीड पूरी करनी है। वो जिए मरे उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि हमें अपनी जरूरत दिख रही है। और मुझे औरत बिस्तर पे चाहिए चाहे महीना ही क्यों ना आया हो। इस समय हमारे देश में लगभग 15% कपल ऐसे हैं जिनको महिलाओं को ड्यूरिंग पीरियड्स भी सेक्स के लिए या फिजिकल इंटीमेट के लिए उन्हें फोर्स किया जाता है, जिसकी वजह से उनके शरीर में इतनी सारी कॉम्प्लिकेशन आती है। सर्विसाइटिस होना स्टार्ट हो जाता है, वेजाइनल इन्फेक्शन होना स्टार्ट हो जाता है, डिस्चार्ज होता है, इतनी कॉम्प्लिकेशन आती हैं कि वो महीने के 25 दिन भी उसका दर्द जो है वो फेस करती हैं, लेकिन वो कहती नहीं है। और वही बात आपकी आ गई कि एक वक्त के बाद उन महिलाओं में लॉस ऑफ लिबिडो, जो उनकी डिजायर है वो खत्म होना शुरू हो जाती है और वो मुर्दे की तरह पड़ी रहती है। वो कहती है कि आपकी जरूरत पूरी हो रही है, ठीक है आप कर लीजिए, मेरा क्या है। कहाँ ये चीजें लिखी गई, कहाँ कही गई? क्या कभी सोचा कि एक औरत को मॉरल सपोर्ट की भी जरूरत है? क्या कभी सोचा एक औरत को इमोशनल सपोर्ट की भी जरूरत है? नहीं, हमने कभी भी नहीं सोचा। पता, कोशिश करो एक औरत को समझने की। पता है एक औरत की जो लाइफ है ना वो बहुत डिफिकल्ट होती है। फिर से वही चीज़ कहूँगी कि एक औरत जब माँ बनती है ना, वो 9 महीने ना आपको सिर्फ खुशियाँ देती है, वो कभी शिकायत नहीं करती। उसकी बॉडी में इतने सारे चेंजेस होते हैं क्योंकि एक बच्चा बन रहा है। आप सोचिए कि आपको हल्का सा कट लग जाए ना तो आपको कितना दर्द होता है, कितनी तकलीफ होती है। कहीं ज़्यादा लंबा कट लग जाए तो हम स्टिचेस लगाते हैं। तो सोचिए कि एक माँ अपनी योनि को चीर के एक बच्चे को बाहर निकालती है, और ऐसा भी नहीं है कि वो योनि आपको भगवान ने वो सारे आपके शरीर में उतनी ताकत दी है, लेकिन एक माँ 9 महीने रख के अपनी योनि से एक नया जीवन दान दे रही है। एक माँ अपने पेट को फाड़ के जीवन दान दे रही है बिना ये शिकायत किए कि बच्चा उसके गोद में है, तो वो सारे दुख दर्द भूल जाती है। तो हम इन चीजों को क्यों नहीं एक्सेप्ट कर सकते, महिलाओं को क्यों हम इमोशनल सपोर्ट नहीं दे सकते? और एक चीज मैं कहना चाहूंगी, मैंने बीच में तो डिस्कस करना जरूरी नहीं समझा, लेकिन मैं इस चीज पे इस पॉइंट को उठाना चाहूंगी कि एक चीज हमेशा याद रखना, अगर महिला में दिक्कत है ना तो उसे डाइवोर्स के लिए धमकियां दी जाती है कि तुझे डाइवोर्स दे देंगे क्योंकि तेरी गलती है। लेकिन अगर एक मेल है, उसने सारी जिंदगी मैस्टरबेट किया, उसकी वजह से pregnancy नहीं हो रही, उसका कभी चेकअप नहीं करवाया जाता। इरेक्टाइल डिसफंक्शन है, प्री मैच्योर इजेकुलेशन है, एजोस्पर्मिया, स्पर्म काउंट खत्म हो गया। और हमारे देश में इसी चीज के चलते चलते सालों दर सालों महिलाओं का इलाज करवाया जाता है कि उनमें ही दिक्कत है, और एंड में पता चलता है दिक्कत मेल में है क्योंकि उनका कभी चेकअप ही नहीं करवाया जाता। तो क्या कभी औरत ने वहां पे कहा कि मैं तुझे छोड़ दूंगी, या औरत ने अपनी सास को कहा कि मैं आज बांझ कहला रही हूं तो तेरे लड़के की वजह से कहला रही हूं, क्या कभी बोला? नहीं बोला ना, तो तुम उसे कैसे बांझ बोल सकते हो? इन चीजों को सोचिए। एक औरत जो है ना वो इमोशनल सपोर्ट मांगती है। आज मैं यहाँ हूं, कल ये दिक्कत मुझे भी हो सकती है। आज मैं डॉक्टर हूं, मैं दुनिया को ठीक कर रही हूं, लेकिन हो सकता है कि कल को ये दिक्कत मुझे भी हो, लेकिन मैं कभी नहीं चाहूंगी कि अगर मैंने अपने हस्बैंड को उतना सपोर्ट किया है ना, तो मेरा हस्बैंड भी मुझे इतना सपोर्ट करे। तो एक औरत के लिए उसका इमोशनल सपोर्ट, उसके लिए एक मॉरल सपोर्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि वो मेंटली फिट रहे। जब वो मेंटली फिट रहेगी तो आप उसको सारी बीमारियों से बहुत जल्दी ठीक होता देख सकते हैं।
एक ऐसा Course जो घर बैठे आपको स्किल्स भी सिखाए और जॉब भी दिलाए। Josh Talks Jobs For Women Course के साथ इट इज पॉसिबल। करिए अपने करियर की नई शुरुआत जोश Talks के साथ। ज्यादा जानकारी के लिए click on the link in description.